तीसरा तरीका, वस्तु के विभिन्न दृश्यों को देखने के लिए इसे कुछ विशेष कोणों से देखा जाए। हम वस्तु को केवल उसके सामने खड़े होकर पार्श्व से एवं शीर्ष से देख सकते हैं। आइए इस विधि के माध्यम से कुछ वस्तुओं को देखते हैं। आइए इस अलमारी के सभी दृश्यों को देखें। ये इसका सम्मुख दृश्य है, ये पार्श्व और ये शीर्ष दृश्य है।